Welcome to future zone competition institute. दोस्तों, आज हम लोग विज्ञान के दैनिक जीवन से संबंधित क्वेश्चन लेकर आए हैं। FUTURE ZONE COMPETITION INSTITUTE के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर ज़रूर करिए। साथ में आप कमेंट्स भी करते रहें, क्या कमियाँ हम लोग उनको सुधारने की कोशिश करेंगे। सर, आज हम लोग प्राथमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा और सी टेट, यूपी टेट आदि अन्य परीक्षाओं से संबंधित क्वेश्चंस पर डिस्कस हम लोग करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन आता है, कहता है दूध का घनत्व किससे मापा जाता है? तो दूध का घनत्व मापने के लिए लैक्टोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर दो, वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन का सिद्धांत किस बल पर कार्य करता है? वॉशिंग मशीन का सिद्धांत किस बल पर कार्य करता है? तो आंसर है अपकेंद्रीय बल पर कार्य करता है। झूठ का पता लगाने के लिए लगाने वाले यंत्र का क्या नाम है? पॉलीग्राफ। लैंप में केरोसिन ऊपर कैसे चढ़ता है? केशिकत्व के सिद्धांत से ऊपर चढ़ता है। बैरोमीटर पाठ्यांक में अचानक गिरावट आ जाने से कौन सी क्रिया होती है? कौन सी दशा होती है या क्रिया होती है? तूफान आने की संभावना इसमें होती है। तूफान आने की संभावना इसमें होती है। मर्ग मरीचिका का क्या कारण है? प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। मर्ग मरीचिका होना प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। एंडोस्कोप में भी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। और जो इंद्रधनुष बरसात के बाद दिखाई देता है उसमें भी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। जो आजकल जो वायर बिछ रही है, केबल टेलीफोन वायर, उनमें भी आजकल उसका प्रयोग प्रकाश प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन का प्रयोग होता है। खतरे का सिग्नल रंग को क्यों बनाया जाता है? खतरे का सिग्नल रंग को क्यों बनाया जाता है? खतरे का रंग लाल या सिग्नल, लाल सिग्नल क्यों बनाया जाता है? क्योंकि लाल रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है तो एक जगह जुटा रहता है, जबकि बैंगनी रंग का सब प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। वाहनों के पीछे वाहनों के पीछे यातायात को देखने के लिए शीशे का, किस शीशे का प्रयोग किया जाता है? उत्तल लेंस या उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। दाढ़ी बनाने में किस दर्पण का प्रयोग होता है? अवतल दर्पण का। किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में कहाँ बनता है? रेटिना पर। एक रंगीन टेलीविजन में किन तीन आधारभूत रंगों का प्रयोग होता है? लाल, हरा और नीला।
एक स्वस्थ शरीर का तापमान कितना होता है? अठानवे दशमलव छः फ़ारेनहाइट या सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ को सुरक्षित रखने के लिए निरापद तापमान चार डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए। गर्मियों के दिनों में सफ़ेद कपड़े क्यों पहने जाते हैं? सफ़ेद कपड़े पहनने, सफ़ेद कपड़े के कारण ऊष्मा परावर्तित होती है, इससे गर्मी नहीं लगती। मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण पानी ठंडा रहता है? वाष्पीकरण के कारण। किसका प्रयोग मोटर गाड़ियों के इंजन को ठंडा रखने के लिए किया जाता है? <clears throat> रेडिएटर। आजकल सड़क की रोशनियों में पीले लैंप बहुतायत मात्रा में प्रयोग किए जाते हैं। इन लैंपों में किसका प्रयोग होता है? सोडियम का। पेंसिल का लेड बनाने में किसका प्रयोग होता है? ग्रेफाइट का। फिटकरी गे गंदे पानी को किस प्रकार स्वच्छ करती है? स्पंदन के कारण। फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाले हाइपोविलियन कौन से? सोडियम थायोसल्फेट और ऑक्जेलिक अम्ल का भी प्रयोग होता है। बुलेट प्रूफ वस्त्र बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? पॉलीएमाइड बहुलक का। ना चिपकने वाली कढ़ाई में किसका प्रयोग किया जाता है? टेफ्लॉन। किस पदार्थ का प्रयोग बर्तनों को चमकीला बनाने में किया जाता है? Zinc oxide. गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत आइजैक न्यूटन ने दिया। न्यूटन के गति के कितने नियम हैं? तीन। न्यूटन का प्रथम नियम गति का क्या है? यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में विराम अवस्था में ही रहेगी तथा यदि वह एक सीधी रेखा में चल रही है तो वह उसी दिशा में चलती रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल न लगे। न्यूटन का द्वितीय नियम, किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस वस्तु पर आरोपित बल के समानुपाती होती है। न्यूटन का तृतीय नियम, प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होना। पृथ्वी का पलायन वेग ग्यारह दशमलव दो मीटर पर सेकंड होता है, यानी कि पृथ्वी के वातावरण से किसी वस्तु को अगर बाहर निकालना है तो उसकी गति ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर प्रति सेकंड करनी होगी। बल की परिभाषा, बल वह बाह्य कारक है जो किसी वस्तु को प्रारंभिक अवस्था में परिवर्तन करता है या परिवर्तन करने की चेष्टा करता है। बल का एसआई मात्रक न्यूटन। ऊर्जा किसे कहते हैं? किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की कार्य करने की क्षमता कहते हैं या ऊर्जा कहते हैं। ऊर्जा का एसआई मात्रक जूल। गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं? किसी वस्तु में उसकी गति के कारण कार्य करने की जो अक्षमता आ जाती है उसे गतिज ऊर्जा कहते हैं। स्थितिज ऊर्जा, जब किसी वस्तु में विशेष अवस्था या स्थिति के कारण कार्य करने की क्षमता आ जाती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं।
दूरी की परिभाषा क्या है? किसी पथ की वास्तविक लंबाई दूरी होती है। यह अदिश राशि है, यह हमेशा धनात्मक होती है। प्रकाश क्या है? प्रकाश एक, एक ऐसी विद्युत चुम्बकीय विकिरण है जिसकी तरंग दैर्ध्य दृश्य सीमा के भीतर हो। प्रकाश की गति निर्वात में कितनी होती है? तीन गुणा आठ दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। प्रकाश के रंग का निर्माण किससे होता है? प्रकाश के रंग का निर्माण उसके तरंग दैर्ध्य से होता है। प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक आने में आठ मिनट अट्ठारह सेकंड लगते हैं। प्रकाश का विवर्तन किसे कहते हैं? प्रकाश को को अवरोध के, प्रकाश को अवरोध के किनारों पर थोड़ा मुड़कर उसकी छाया में प्रवेश करने की घटना को विवर्तन कहते हैं। प्रकाश प्रकीर्णन क्या है? जब प्रकाश ऐसे माध्यम से गुजरता हो जिसमें धूल या अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण हैं, इससे प्रकाश विभिन्न दिशाओं में परावर्तित हो जाता है और यह घटना प्रकाश का प्रकीर्णन कहलाती है। ध्वनि किसे कहते हैं? जिस यांत्रिक यंत्रों की आवृत्ति बीस हर्ट्ज से ऊपर तथा बीस हजार हर्ट्ज से नीचे की होती है, उसे उसकी अनुभूति हमें कानों में सुनाई देती है, उसे ध्वनि कहते हैं। अपश्रव्य तरंगे बीस हर्ट्ज से कम की ध्वनि, पराश्रव्य तरंगे बीस हजार हर्ट्ज से ऊपर की ध्वनि। वायु में ध्वनि की चाल तीन सौ बत्तीस मीटर प्रति सेकंड होती है। दोस्तों, FUTURE ZONE COMPETITION INSTITUTE के यूट्यूब चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए और हमारे व्हाट्सएप नंबर से जुड़ जाइए। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम है तो आप हमसे पूछें। Nine seven one nine three six six two four two. धन्यवाद।